जब हमारे मस्तिष्क के किसी भी हिस्से में रक्तस्राव बंद हो जाए तो इस स्थिति को स्ट्रोक कहा जाता है। ऐसा होने के थोड़े ही समय में हमारे मस्तिष्क की कोशिकाएँ मरने लगती है। आमतौर पर हमारे मस्तिष्क को दो मुख्य धमनियों के माध्यम से रक्त प्राप्त होते हैं, जो पूरे मस्तिष्क के उत्तंकों में फैली हुई होती है। मस्तिष्क की कोशिकाओं रक्त के माध्यम से लगातार ऑक्सीजन, ग्लूकोज और पोषक तत्व प्रदान करती है, जो कि इन कोशिकाओं को काम करने के लिए आवश्यक है। जब हेमरेजिक स्ट्रोक यानी कि मस्तिष्क की किसी नस को फट जाने की वजह से होने वाला स्ट्रोक होता है तो यह मस्तिष्क के सामान्य रक्त को परिसंचरण में गड़बड़ी का कारण बनता है। उदाहरण के लिए इंट्रासेरेब्रल हेमरेजिक स्ट्रोक में रक्तवाहिका के अचानक फट जाने की वजह से उस हिस्से की कोशिकाओं तक उन्हें जो पोषणयुक्त रक्त की आवश्यकता है, वो नहीं पहुँच सकता। इन दोनों परिस्थितियों, जैसे कि हेमरेज यानी रक्तस्राव, यानी कि रक्तवाहिका का फटना और मस्तिष्क का किसी हिस्से तक पर्याप्त रक्त नहीं पहुँच सकना, जिसे इस्कीमिया कहा जाता है, उसमें मस्तिष्क की उत्तंकी यानी दीवार और कोशिकाओं के बीच का हिस्सा नष्ट हो जाता है। जब एक रक्तवाहिका उसकी दीवार जहाँ से कमज़ोर हो गई हो, जिसे एन्यूरिज्म कहा जाता है, वहाँ से फट जाती है और वहाँ से निरंतर रूप से आपकी खोपड़ी और मस्तिष्क के बीच की जगह में रक्त का रिसाव होता है, उसे सबरैक्नॉइड हेमरेजिक स्ट्रोक कहा जाता है। उच्च दबाव वाले रक्तस्राव के कारण मस्तिष्क गंभीर रूप से क्षतिग्रस्त होता है। यदि इस स्ट्रोक का तुरंत इलाज किया जाए, मस्तिष्क की कोशिकाओं होने वाली चोट को और उसके कारण होने वाली मृत्यु की संभावना को कम किया जा सकता है। ऐसे हेमरेजिक स्ट्रोक में मस्तिष्क की चोट लगी हुई रक्तवाहिकाओं की मरम्मत करने के लिए या मस्तिष्क पर रक्त के दबाव को कम करने के लिए इमरजेंसी सर्जरी की आवश्यकता हो सकती है। आपके मस्तिष्क में रक्त के प्रवाह फिर से सामान्य करने के लिए आपको दवाएँ दी जा सकती है।